असलाम अलेकम स्टूडेंट साथ जम डिसकस करेंगे टोपिक प्रोटिस्ट एन फंजाई फर एम्डीकेट 60 MCQs होंगे we will discuss 60 MCQs फर इन में से कौन सी चीज है जो प्रोटिस्ट की एम्डीक लाइफ में एपसेंट होती है या फिर ऐसी चीज जो प्रोटिस्ट में कभी होती ही नहीं है तो इसका बेस्ट ओप्शन है एम्डीयो नहीं ब्लास्ट यूला नहीं एम्डीयो भी नहीं होते इसमें और ब्लास्ट लाहते इनमें ये दुनों चीजे एपसेट होती हैं इसलिए इसका बेस्ट आप्शन है ओप्शन चालि जनी यह नी देडू नाट ड्वेल फ्रों बथ। बेस्ट आप्शन इस ऑप्शन चालिक नेक्स्ट्रेम्च प्लोटीस्ट इंजेस्ट लाइक फूड लाइक, most proteist food कैसे ingest करते हैं, जैसे ये कोई भी proteist है, तो इसने food ingest करने के लिए इस तरह endocytosis करनी है, तो endocytosis सबसे ज्यादा किसमें होती है, बेशक एनिमल्स में भी होती है, लेकिन सबसे ज्यादा जो best option है, वो option बीटा है, यह नि, they ingest food like amoeba, next time cqs देखते हैं, which of following procreot's lag flagella, इन में से कौन सा procreot है, जिसमें flagella absent होता है, flagella quenoflagellates में absent होता है, इनका नेम ही शो कर रहा है, इनमें flagella present है, viruses eukreot ही नहीं है, ना ही यह किसी भी kingdom का part नहीं है, bacteria procreot है, तो best option is option beta, यह नि, amoeba में कोई भी flagella नहीं होता, next time cqs देखते है, body form of flagellates is, flagellate की body किस तरह होती है, flagellate की body, यह तो यह spherical होती है, यह elongated होती है, to best option is option, delta, spherical और elongated, zoo flagellates की body, यह to spherical होती है, यह elongated होती है, next time cqs देखते प्रोटिस्ट है, प्रोटिस्ट मोनोफाइलेटिक होते हैं या पॉलिफाइलेटिक या डाइफाइलेटिक, मोनोफाइलेटिक वो होते हैं जिनकी जो पेरेंट्स या फिर अन्सेस्टर में सिरफ एक ओर्गनिजम हो, लेकिन पॉलिफाइलेटिक होते हैं जिसके एक से जा जाते हैं और mostly multicellular है और अगर हम kingdom plant देखें दूसमें तारे plant आ जाने तो लेकिन protist में ऐसी कोई भी नहीं बात के सारे monophyllatic हो सारे polyphyllatic होता है इनमें से कौन सा प्रोटिस्ट है जो ड्राइवूड की ड्राइजेशन में हेल्प करता है तो कौन सा करता है जूफलेजलेट होता है यह अमीबा होता है यह सिलेट होता है यह कौन सा होता है तो यह जूफलेजलेट होते हैं जूफलेजलेट की स्पीशीज ने जो ड्राइव की डाइलेशन भी करती हैं. नेक्स्टें क्वेनो फ्लेजैलेटे घंग मैं स्पोंजी से क्या जरीजैम्बल करते हैं यह नहीं करते हैं. इस तरह होती है. यह इसके गिर्गासे बने होकी होते है todos यह बहुत ज्यादा अच्जै पहुत ज्छैदा पहाच करते हैं शेप ऑफ सिलियेट्स गैनाट भी चेंट, देखें, डेफिनेट शेप होने का मतलब है, कि शेप उसकी मतलब एक तरह की शेप रखते हैं, यह नहीं कि इर्रेगुलर शेप जैसे अमीबा की है, अमीबा की शेप को हम इंडेफिनेट कहेंगे, और जो इसलियेट्स की शेप हो बीट्इ, यह नहीं शेप ऑफ सिलियेट्स गैन इसलियेट्स गैन इसलियेट्स applies to control cycle ओप्षय मतलेर कंई ऐसेट्स सल्थे लेडोर में ठाइक जाएक हें तो के यह यह तो क्या काम होते है, भी वही चीज़ है और गनली है तो बेस्ट ओप्शिन इस ओप्शिन एलफा नेक्स एमसी को देखते हैं macromolecules of ciliate is macronucleus यहां पे nucleus आना है macronucleus of ciliate is haploid, diploid, monoplyde ciliate का macronucleus क्या है polyploid diploid होते है 2N haploid होते है 1N जिसमें एक टाइप के chromosome हो और polyploid के होते है multi-n यहीं काफी different type के chromosome हो सकते है next time से एक टेखते फोरा मिनी फेरन्स और अक्टिनो पोर्ड्स आर फोरा मिनी फेरन्स और अक्टिनो पोर्ड्स यूनिसेलूरर है multi-cellular है यह crystal-like है यह non-living है पहली बात crystal-like का क्या मतलब है crystal-like मतलब non-living इसलिए यह तो गलत हो गया क्योंकि crystal किनकी होती है जैसे viruses की होती है तो वो non-living है यह non-living तो है नहीं यह living है तो इसका best option is option alpha यह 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 आर यूनिसेलूलर फोरा मिनी फेरन्स और अक्टिनो पोर्ड्स आर यूनिसेलूलर अक्टिनो पोर्ड्स जिनके गलासी शेल्स होते हैं वो इन में से कौन से है रेडियो लेरियन से है यह फोरम से है यह कैप से यह डायटम से तो best option is option beta यह रेडियो लेरियन वो अक्टिनो पोर्ड्स है जिनके गलासी शेल्स होते है next time चीज़ लेखते है sporosite formation in epicomplexions occurring sporosite कहां farm करते है कहां उनकी production होती है लेकिन जब भी कोई mosquito insert करते है human में या किसी बी animal में तो वो sporosite insert कर रहा होते है लेकिन इनसानों में ये band नहीं होते है man में ये band नहीं होते man में ये insert हो रहे होते है और जब वो man से आदमी से कोई चीज़ लेके जाते है तो वो gametosites होते है तो यनि man नहीं sporosites बनाता है नहीं है तो ये कहां बन रहे होते है inside mosquito next time से क्यों जेखते है chill fever and other symptoms in malaria due to chill fever और दूसरी symptoms malaria में क्यों होती है death of plasmodium की वज़ए से या फिर lack of immunity in plasmodium की वज़ए से immunity in plasmodium ये तो गलत बात होगी toxic substance produced by plasmodium yes toxic substance produced by plasmodium causes symptoms like chill fever and others next time से क्यों देखते है classification of algae into phyla is largely based on algae की classification phyla में largely based होती है इनकी shape पे, इनकी structure पे या इनके size पे ना ही shape पे, ना ही size पे, ना ही motility पे ये ज़्यादा तर base होती है pigments वगेरा पे, तो best option is option delta next time से क्यों देखते है spirogra is a, spirogra क्या चीज़ है इन में से, spirogra red algae green algae, diatum है या blue green algae blue green algae तो bacteria होगे cyanobacteria होगे, ये तो गलत हो गया so spirogra algae है diatum भी गलत हो गया तो best option is option beta यानि spirogra एक green algae है green photosynthetic algae है next time से क्यों eucleinides are closely related to zoo flagellates based on their molecular data they are placed under हमें बता होना चाहिए eucleinides किसके under placed है algae के या फंज़ई के या ciliates के ये algae के under placed है next time से क्यों देखते red tide color the water red tide को हम red तो कहते हैं लेकिन ये हमेशे red color नहीं देता कभी orange देते हैं कभी brown देते हैं तो best option is option delta यानि any of above यहां पे mostly covered नहीं यूज़ किया था इसलिए any of above यूज़ हुआ next time से क्यों देखते है most green algae have cell wall of cellulose जयादा तर green algae की जो cell wall है वो cellulose होते है ये true statement है या false statement है ये true statement है next time से क्यों देखते है brown algae यार brown algae multicellular होते है या fucofite होते है या protist होते है brown algae हमें पता है ये kingdom protist है मैं तो ये protist है ये okay हो गया ये multicellular होते है most ये भी सही हो गया तो इनको scientific name की है fuophyte है तो ये भी सही हो गया the best option is option delta next time से क्यों देखते है monophyllatic lineage इन में से कौन सी चीज है जिसकी lineage monophyllatic है या फिर दोनों एक ही ancestor से belong करते है plant and algae तमाम algae और plant की एक नहीं है plant and brown algae नहीं brown algae की भी नहीं है plants and green algae yes best option is option beta plants and green algae next time से क्यों देखते है fungus like protist lag जो fungi like protist होते है जो slime mold या water mold वगेरा होते है इन में कौन सी चीज absent होती है kaitan नहीं होता है इनकी cell wall में उनकी cell wall में cellulose होता है तो ये भी lack हो गया absence of centrioles उनमें absent होते है centrioles यानि they lack absence of centrioles यानि उनमें centrioles present होते है lack और absent एक साथ आगे दो negative word आजे तो meaning positive हो जाते है next time see you देखते है photosynthesis जी उनमें photosynthesis भी lack होती है तो best option is option delta next time see you देखते है model organism phycerum polysipherum belongs to phycerum polysipherum किस से belong करते है kingdom protista से करता है या slime mold से करता है या fungi like protist से करता है तो best option is option delta next time see you देखते है sexual process exhibited by most ciliates most ciliates का जो sexual process होता है वो कुन सा होता है conjugation होता है sexual process exhibited by most ciliates is conjugation binary fission bacteria में होती है fragmentation ज्यादा yeast वगरा में होती है next time see you देखते Irish potato phymin was cast by Irish potato phymin slime molds ने किया थे या water molds ने ये वाला phymin water mold की वज़ा से हुआ था यनि ये fungi like protist ने माइं का aask बने थे next time see you देखते है study of fungi fungi की study को क्या कहते है myology या myology myology या mistology या fungology तो best option is option beta biology muscles की study को कहते है and myology fungi fungi की study को कहते है next time see you देखते है most fungi are ज्यादार फंजई हैपलाइड होते हैं, यह डाइपलाइड होते हैं, तो हमें पता होना चाहिए कि ज्यादार फंजई क्या होते हैं, हैपलोइड, best option is option alpha, सारे नहीं, कुछ डाइपलाइड भी होते हैं, ज्यादा तर हैपलाइड होते हैं, आल फंजई हैब हाइफी without exception, क्या सब फंजाई में हाइफी होते हैं नहीं ये एक false statement है ये गलत statement है सब में हाइफी नहीं present होते हैं कुछ में absent भी होते हैं जैसे yeast 2 गहरा में नेक्स्ट एमसी क्यूज देखते हैं फंजाई can also digest डेश अधर decomposers cannot फंजाई क्यूटन को कर सकती है फंजाई क्यूटन को कर सकती है decompose जबके बेक्टेरिया वगएरा नहीं कर सकते तो best option is option beta small carbohydrates तो बेक्टेरिया वगएरा कर सकती हैं हाइफी न परासाइटिक फंजाई आर जो परासाइटिक फंजाई की best हाइफी है वो कौन सी है जो उनकी सबसे ज़्यादा movement सबसे ज़्यादा उनके काम में यूद होती है वो कौन सी होस्टेरिया हाइफी न परासाइटिक फंजाई आर होस्टेरिया नेक्स एमसी क्यूटन देखते है reserved food material of fungi and animals is फंजाई और animals का reserved food material कौन सा होता है यह similar होता है यह different होता है तो reserved food material of fungi and animals is similar नेक्स एमसी क्यूटन डिसकस करते है spores are always applied except हमेशा spores applied होते है लेकिन जो zygo spores होते हैं इनमें एक स्टेज आती है कि एक spore में दो निकलाई हो जाते है यानि डाइपलाइड हो जाते है spores are always applied except zygo spores hyphae of zygo spores जो zygo spores होते है इनकी hyphae कैसी होती है unineucleated होती है या multi-nucleated होती है तो इनकी hyphae multi-nucleated होती है क्योंकि उसमें cross walls नहीं होते तो यह से एक है यह इधर एक nucleate इधर एक nucleate है इस तरह multi-nucleated हो जाती है the yeast grows on shore curtains इनमें से कौन सा yeast है जो shore curtains पे grow करता है rodo-torola होता है या rabdo-fighter होता है या फिर neurospora होता है तो इसका best option is option rodo-torola यह पंजाब की books की information है chapter के end पे information दी हुई है next mcq जेखते corn smart on ear of wheat corn is cast by corn smart on ear of wheat is cast by इसका best option है इस टील है जो medis जो corn पे होती है जो corn पे होती है जो wheat पे होती है तो यहां में best option कौन से option बीटा next time से क्यों देखते edible fungi इस इन में से कौन से फज़ई है जो edible होती है agarigas होती या truffles होते या morals होते ये सब खाने के काबल होते तो best option is option डेल्टा next time से क्यों देखते underground fruiting bodies can be found with the help of अंडर्गॉंड फूटिंग बोडिज को पायते हैं अंट्रेंड नी ट्रेंड डोग या पीके जरी है तो बैस्ट ऑप्शिन इस ऑप्शिन चारली नेक्स छेम से को देखते हैं वी swojeul फॉलंगे है रोले है तो लाइकन्स का लाइकन्स काुटबॉंड अपकतर्फॉंड पैनिसीलियम हे पैनिसीलियम का उटो API, खेमोट्रोफ है सेपरोट्रोफ है, तो penicillium सैन्प्रोट्रोफिक फंज़ई इंपरफेक्ट फंज़ई, वो फंज़ई जिसमें सेक्श्वा र्यु प्रोड़क्शेन नहीं होती है, उसे इंपरफेक्ट फंज़ई कहती है तो उसका रीकंबिनेशन कोण वर होते हैं, चार सपोर होते हैं, बिसली एंगाल होते हैं नेक्समसी कि बमतुरा होते हैं। चार स्पोर होते हैं। Zygomycetes have actually true gmets, नहीं, इनके जो gmets होते हैं, यह false gmets होते हैं, नेक्स एमसे क्यों देखते है, राइजोपस इसा, राइजोपस क्या है, राइजोपस ब्लू गरीन मोल्ड है, या फिर ब्लू ब्रेड मोल्ड है, या पिंक मोल्ड है, इसका common name है, ब्लू ब्रेड मोल्ड, नेक्स एमसे क्यों देखते है, प्लाजमोगैमी इस, प्लाजमोगैमी प्लाजमा का जहां भी लफज आजे, साइटोपलाजम से रिलेटिड होता है, तो fusion of साइटोपलाजम, नेक्स एमसे क्यों देखते, budding is a type of division, budding किस टाइप की डुवीजिन है budding is a type of asymmetricalКак asymmetrical division है next time से की हो जाएथ 2 fungi fungal assaykal spores जो fungi के assaykal spores होते हैं yaptnotile होते हैं या nonmotile होते हैं या diplied होते हैं या born on not inside spore engym होते हैं तो जो fungi के assaykal spores होते हैं, तो ये non-motile होते हैं motile नहीं होते हैं, ये diplied होते हैं, bone inside होते हैं, not on होते हैं, तो best option is option delta, next time से क्यों देखते हैं fungi can bear pH, इन में से कौन सी pH है, जो fungi can bear कर सकती है fungi can bear 2 to 9 pH तो इन में से 2 और 9 के दर्मियान कौन सी आती है 6, alpha option is correct option next time से क्यों देखते हैं, लाइकन किस चीज़ से cover करते हैं, लाइकन के से structure कुछ इस तरह होती है, कि उपर एक fungal layer होती है, दूसरे organism और नीचे एक fungal layer, तो fungi on surface and bottom होती है, तो best option is option Charlie next time से क्यों देखते हैं, folios lichen, इस इन में से कौन सा lichen है, जो folios lichen है, तो ये ramellina, ramellina is a folios lichen, ये याद होना चाहिए, सब को ramellina is a folios lichen, ये lichen की stages होती हैं, जो succession में help करती है, next time से क्यों देखते हैं, color of lichens is, lichen का color एक नहीं होता, lichen का color varying होता है, different होता है कभी, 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 next time से क्यों देखते हैं, fungai mostly grow in moist habitat, but are found wherever organic matter is found, but lichens can bear harsh in vietnam it more easily than alone a fungus can, but lichens can grow on places such as bear rocks, ये true है, ये false, ये true statement है, ये statement, true statement है, यनि lichen उदर भी grow कर सकते हैं, जिदर अकेली fungai नहीं कर सकती, यनि bear rocks वगरा में lichen तो grow कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पे fungai वगरा नहीं ग्रो कर सकती है, next time से क्यों देखते है, lichen is a symbiotic relationship, that is, symbiotic relationship की टाइप से, जैसे mutualistic है, parasitics और commensalist है, तो mutualist ऐसा relationship होता है, जिसमें दोनों को फाइदा हो, तो ये कौन सा है mutualistic, यानि जिसमें दोनों को फाइदा हो, next time से क्यों देखते है, fungi is, fungi more tough than plants है, ये less tough than plant है, ये less tolerant than bacteria है, तो इसका best option क्या है, more tough than even plants, fungi बहुत ज्यादा tough होती है, इनके जो cellulose में chitin होते हैं, ये cellulose और lignin से भी ज्यादा tough होता है, बहुत ज्यादा tough होता है, तो next time से क्यों देखते हैं, body of fungi, बोड़ी, फंजई की body short नहीं होती, long होती है, unbranched नहीं, branch होती है, ज्यादा ट्यूबिलर होती है, ये correct option है, correct option is charlie, next time से क्यों देखते हैं, fungi are not, इन में से कौन सी ऐसी मटाइल हैं, सही है, लेकिन उन्होंने पूछे, are not, इन में से गलत कौन सा है, absorptive hyto traffic, ये भी correct है, लेकिन ये भी गलत नहीं है, kaitan containing, ये भी correct हो, the best option is option, delta, यानि इन में कोई भी option गलत नहीं है, next time से क्यों देखते हैं, during nuclear mitosis, nuclear envelop does not does not break, nuclear envelop constricts between cluster of nuclear, daughter mitosis form within the nuclear, ये all, तो इसके सारे option correct है, यानि nuclear envelop does not break, यहां बे ब्रेक आने वोट, does not break, nuclear envelop does not break, nuclear membrane constricts between cluster of daughter nuclear, ये भी correct है, mitotic spindles form within the nuclear, ये भी correct हो, the best option is option, delta, चले, अल्लादला काम याब करे, thank you very much, thank you very much, अल्लादला काम याब करे, आपको thank you